Welcome back दोस्तों, यार क्वालकॉम के नंबर गेम और वेरिएशन मेरे समझ के बाहर है। यहाँ पे अभी कुछ दिनों पहले हम लोगों ने स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट प्लस के बारे में बात की थी और अभी भाई एक नए चिपसेट के बारे में इंफॉर्मेशन बाहर निकल के आ गई है। हमने जो स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट प्लस के बारे में बात की थी वो स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट का ओवरक्लॉक्ड वर्जन था, लेकिन जो क्वालकॉम का नया नेक्स्ट जनरेशन 800 प्रोसेसर होने वाला है वो कोई और ही होने वाला है। दोस्तों कल क्वालकॉम ने कुछ इन्फो इसके बारे में भी प्रोवाइड की है, हम लोग इस वीडियो में इसी के बारे में बात करने वाले हैं, क्या क्या चीजें मिलेंगी आपको, क्या क्या चीजें नहीं मिलेंगी, एंड प्रोबेबली इसको snapdragon 895 बोला जाएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हो, hit the like and subscribe button. You are watching my YouTube channel Techexplainer. चलिए जानते हैं कुछ बढ़िया। आप सभी को मैं एक बात पहले क्लियर कर देता हूं कि यहाँ पे इसके नेमिंग को लेकर के थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है, क्वालकॉम ऊपर नीचे कर सकता है, लेकिन सबसे पहले बात कर लेते हैं हम लोग फैब्रिकेशन प्रोसेस की। दोस्तों यहाँ पे आपको 4 नैनोमीटर का TSMC प्रोसेस देखने को मिलने वाला है। भाई ये तो लेटेस्ट से लेटेस्ट फैब्रिकेशन टेक्नोलॉजी यूज करने वाला है। हीटिंग एग्जिस्ट करेगी, ज्यादा नहीं होगी if you are talking about Android smartphone. Less battery consumption होगा एंड पावर एफिशिएंसी काफी अच्छी मिलने वाली है यहाँ पे। चलो दोस्तों सीपीयू की बात कर लेते हैं। क्वालकॉम के मैक्सिमम चिपसेट में आपको one plus three plus four का कोर डिस्ट्रीब्यूशन नजर आता है और sixty four bit octa core chipsets होते हैं। यहाँ पे भी आपको यही टेक्नोलॉजी मिलेगी, कॉमन सी बात है। लेकिन इस बार क्वालकॉम यूज करने वाला है अपना कोर्टेक्स वी नाइन आर्किटेक्चर। यहाँ पे आपको जो पहला प्राइम कोर मिलेगा ना वो कोर्टेक्स एक्स वन वाला नहीं होगा, यहाँ पे आपको कोर्टेक्स एक्स टू वाला सुपर कोर देखने को मिलने वाला है। इसके अलावा जो मिड कोर होगा वो होने वाला है कोर्टेक्स ए सेवन हंड्रेड टेन। आखिरी में आपको जो एफिशिएंसी कोर मिलेंगे ना वो होंगे कोर्टेक्स ए फाइव हंड्रेड टेन। अब इन सारे कोर को अगर हम लोग पिछली generation I mean Snapdragon triple eight से कंपेयर करते हैं तो दोस्तों यहाँ पे जो प्राइम कोर आपको मिलेगा ना कोर्टेक्स एक्स टू वाला, वो कोर्टेक्स एक्स वन से 16% बेटर होगा और जो मिड कोर होगा कोर्टेक्स ए सेवन हंड्रेड टेन, ये कोर्टेक्स ए सेवेंटी एट से लगभग 10% ज्यादा बेटर होने वाला है। आखिरी जो कोर मिलेगा ना आपको कोर्टेक्स 510 वाला, वो कोर्टेक्स ए फिफ्टी फाइव से 36% बेटर होगा और 20% लेस बैटरी कंजप्शन करेगा, 20% बेटर पावर एफिशिएंसी प्रोवाइड करेगा। ये तो अच्छी बात हो गई भाई कि सारे के सारे कोर चेंज हो गए हैं और सीपीयू पहले से काफी ज्यादा पावरफुल हो गया है, लिटरली बहुत ज्यादा पावरफुल हो गया है। जीपीयू की बात करें दोस्तों तो यहाँ पे आपको एड्रेनो 660 नहीं मिलने वाला है, यहाँ पे आपको एड्रेनो 730 जीपीयू नजर आने वाला है। गेमिंग टेक्नोलॉजी को लेकर के बहुत बड़ा एनहेंसमेंट नजर आएगा, इसके साथ में आपको ग्राफिक्स वगैरह एकदम स्मूथ मिलने वाले। कैमरास की बात कर लेते दोस्तों, यहाँ पे आपको स्पेक्ट्रा 618 ट्रिपल फोर्टीन बिट आईएसपी मिलने वाला है। वैसे तो ट्रिपल आईएसपी अभी क्वालकॉम बहुत से चिपसेट में यूज कर रहा है, लेकिन यहाँ पे आपको और भी ज्यादा एनहेंसमेंट नजर आएगा, बेटर इमेज प्रोसेसिंग नजर आने वाली है। बात कर लेते हैं रैम और स्टोरेज की। दोस्तों यहाँ पे आपको quad channel L P D D R five RAM का स्टोरेज मिलेगा, फ्रिक्वेंसी 3200 मेगाहर्ट्ज की, मिल ही जाएगी। इसके अलावा 20 जीबी की मेमोरी डेंसिटी नजर आ जाने वाली, साथ में स्टोरेज में आपको eMMC 5.1 से लेकर के UFS 3.1 तक के सारे स्टोरेज वेरिएंट्स देखने को मिलने वाले हैं। डिस्प्ले की बात करें दोस्तों तो यहाँ आपको 4K resolution का सपोर्ट मिलेगा, साथ साथ 168 हर्ट्ज तक का रिफ्रेश रेट सपोर्ट मिलने वाला है नए वीपीयू के यूज होने की वजह से। यहाँ पे वैसे तो फुल एच डी प्लस रिजोल्यूशन और Q H D plus resolution पे ही आपको 168 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट नजर आएगा। कनेक्टिविटी की बात करें दोस्तों तो यहाँ पर आपको snapdragon की तरफ से X sixty five five G modem मिलेगा, फाइव जी कैरियर एग्रीगेशन मिल जाने वाला है इसके साथ में। और डाउनलोडिंग स्पीड की बात करें तो भाई क्या चीज है, दस जी बी एस की स्पीड मिल रही है, विच इज इनक्रेडिबल. तो भाई सो कॉल्ड snapdragon 895 बहुत जल्दी आ रहा है, पहले हाइप क्रिएट करेगा उसके बाद में लॉन्च होगा। मतलब ये वाला चिपसेट दोस्तों आपको इस साल के आखिरी आखिरी में ही देखने को मिलेगा, मतलब दिसंबर के आसपास में मिल जाएगा। लेकिन जो स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट का ओवरक्लॉक्ड वर्जन है, स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट प्लस, वो आपको कुछ ही महीनों के अंदर देखने को मिल जाएगा। वैसे आप लोगों को कुछ बोलना है snapdragon 895 के बारे में तो आप लोग जरूर बोल सकते हो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके। बाकी आपका क्या कहना है, कोर्टेक्स की जो वी नाइन टेक्नोलॉजी आपको मिलने वाली है आने वाले चिपसेट के अंदर, वो कैसी होगी, क्या ये एप्पल के ए फिफ्टीन बायोनिक चिपसेट के साथ में कंपेयर कर पाएगी? सो, आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी तो इस वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे नए आए हो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना, क्योंकि इस तरीके की डेली टेक वीडियोस आपको हमारे चैनल पे मिलती है डेली बेसिस पे। सो, फिलहाल मिलेंगे अपने अगले टेक वीडियो में, तब तक के लिए बाय।